नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। आज से देश में कोरोना की प्रिकॉशन डोज यानी कि booster dose दी जानी शुरू कर दी गई है। ऐसे में आपके मन में सवाल होगा कि आखिर ये डोज किसको दी जाती है या फिर क्या इस डोज का लेना अनिवार्य है। और तीसरा सवाल आपके मन में ये भी बन सकता है कि अगर आपने पहली दोनों डोज कोविशील्ड या कोवैक्सीन की ली है तो क्या आप तीसरी डोज बदल के ले सकते हैं? तो इन सभी सवालों का जवाब हम आपको आज देने जा रहे हैं। इसमें सबसे पहला सवाल यही है कि आखिर ये तीसरी डोज किन्हें दी जाएगी, किन्हें लगाई जाएगी। तो आपको बता दें कि ये तीसरी डोज बुजुर्ग व्यक्तियों को, गंभीर बीमारी से पीड़ित बुजुर्गों को, स्वास्थ्य कर्मियों को, फ्रंटलाइन वर्कर्स को और पुलिस कर्मियों को दी जाएगी जो कोरोना संक्रमण के सबसे ज़्यादा खतरों के करीब रहते हैं। इसके बाद दूसरा सवाल यह था कि क्या अगर आपने पहली डोज दोनों कोविशील्ड की ली है तो फिर अब आप कोवैक्सीन की डोज ले सकते हैं क्या? तो इसका जवाब है नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। आपने जिस तरह की डोज पहली दोनों वैक्सीन में ली है, यानी कि अगर आपने कोविशील्ड की पहली दोनों वैक्सीन ली है तो आपको तीसरी booster dose भी कोविशील्ड की ही लगाई जाएगी। वहीं अगर आपने कोवैक्सीन की दोनों डोज पहली वाली ली है तो आपको अब तीसरी जो booster dose है वो भी कोवैक्सीन की ही लगाई जाएगी। देश भर में तमाम विशेषज्ञों का यही कहना है कि अगर हम बिल्कुल उसी रूटीन को फॉलो करते हैं, उसी डोज को फॉलो करते हैं जो डोज पहले ली गई है, तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे और उसका अच्छा प्रभाव रहेगा। अब तीसरा और अंतिम सवाल यह है कि क्या कोरोना वैक्सीन लेना अनिवार्य है, कोरोना की ये तीसरी डोज लेना अनिवार्य है? तो इसका जवाब है कि ऐसी कोई अनिवार्यता नहीं है, लेकिन समझदारी इसी में है कि आप तीसरी डोज ले लें, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में ये काफ़ी लाभदायक है। विशेषज्ञों का मानना है कि अगर आप तीसरी डोज लेते हैं तो आप कोरोना के संक्रमण से ज़्यादा इम्यूनिट रहेंगे। तो अगर तीसरी डोज booster dose लेने अगर आप लायक हैं, आप एलिजिबल हैं, तो आप ये डोज ज़रूर लें। कोरोना से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए इन खबर के साथ।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।